दोस्तों, दुनिया में हर इंसान ज़्यादा पैसा कमाना चाहता है, बुलंदियों को छूना चाहता है, अपनी इनकम को बढ़ाना चाहता है। दोस्तों, ऐसा क्यों होता है कि ज़्यादातर लोग पूरी दुनिया में पूरी मेहनत करने के बाद, पूरी प्रयास करने के बाद एक लिमिट इनकम से ज़्यादा नहीं कमा पाते हैं? अगर कोई व्यक्ति दस हज़ार रुपये महीना कमा रहा है तो वो दस हज़ार ही कमा रहा है, कोई बीस कमा रहा है तो बीस ही कमा रहा है, कोई पचास कमा रहा है तो पचास ही कमा रहा है। क्यों बीस वाला पचास हज़ार पे नहीं जाता? क्यों पचास हज़ार वाला दो लाख महीना नहीं कमाता? क्यों दो लाख वाला दस लाख महीना क्यों नहीं कमा पाता? दोस्तों, इन सभी के पीछे का जो कारण है वो है आपका तजुर्बा। आपका तजुर्बा और आपका नॉलेज जहां तक आपको ज़िंदगी में लाना था वहां तक ला दिया है। आप जो भी कमा रहे हैं वो आपका तजुर्बा है। आप जहां तक पहुंच पा रहे हैं ज़िंदगी में वो आपका नॉलेज है। अगर आप पुराने तजुर्बे और पुराने नॉलेज से काम करेंगे तो आपको उतना ही मिलेगा जितना कई सालों से, कई महीनों से मिल रहा है। दोस्तों, इंसान अपने ज़िंदगी में अपलाइन बदल देता है, डाउनलाइन बदल देता है, क्रॉस लाइन बदल देता है, अपना काम बदल देता है, कंपनी बदल देता है, पर इंसान अपने आप को कभी खुद को नहीं बदलता, जिसकी वजह से उसकी अर्निंग कभी नहीं बढ़ता। दोस्तों, तजुर्बा और नॉलेज जहां तक आपको ज़िंदगी में लाना था वो ऑलरेडी ला चुका है। जो अर्निंग, जो इनकम आप लगातार कमा रहे हैं कई सालों से, कई महीनों से, और आपकी अर्निंग नहीं बढ़ रही है, तो वो आपका तजुर्बा, वो आपका नॉलेज है। आपका नॉलेज अगर दस हज़ार रुपये वाला है तो आप दस हज़ार ही कमाएंगे। आपका तजुर्बा अगर बीस हज़ार वाला है तो बीस हज़ार ही कमाएंगे। आप कभी भी पुराने नॉलेज और पुराने तजुर्बा से कभी भी एक लाख, दो लाख, पाँच लाख रुपया महीना नहीं कमा सकते, क्योंकि जब तक आपका नॉलेज नहीं बढ़ेगा तब तक आपका अर्निंग नहीं बढ़ेगा। अगर आपको ज़िंदगी में बड़े लेवल पर जाना है और नेक्स्ट लेवल का पैसा कमाना है तो अपने तजुर्बा को बदलना पड़ेगा, अपने नॉलेज को बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि पुरानी तजुर्बा और पुरानी नॉलेज आपको नई इनकम कभी दे ही नहीं सकता।